हेलो दोस्तों, आज हम the rise of nationalism in Europe chapter का सिक्स्थ पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं और आज के इस लेक्चर का टॉपिक है Unification of Germany. बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, और लगभग हर साल इस पार्ट से, इस पर्टिकुलर इस टॉपिक से जो है एक नंबर के या तीन नंबर के या पाँच नंबर के जो है प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं। तो इसलिए आप इस पूरे टॉपिक को, इस पूरे लेक्चर को जो है ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, आपके बुक में जो Unification of Germany का जो टॉपिक दिया गया है ये बहुत ही छोटे में समझाया गया है और वो पढ़ के आपको जो है चीज़ें समझ में नहीं आएंगी बहुत ज़्यादा। इसलिए मैंने कोशिश किया है कि इस लेक्चर में मैं उसे डिटेल्ड वे में बहुत ही जो है विस्तृत रूप में आपको समझाने की कोशिश करूँ, एक स्टोरी के माध्यम से समझाने की कोशिश करूँगा। इसलिए आप इस पूरे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। और इस वीडियो के लास्ट में मैंने आज के लेक्चर के पर आधारित जो है कुछ प्रीवियस ईयर के प्रश्न दिए हुए हैं, उसे आप ज़रूर पढ़िएगा। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। यह आज के यूरोप का मैप है दोस्तों, जिसमें आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे जर्मनी को। ये अभी जो आप स्क्रीन पे जो मैप देख रहे हैं ये भी जर्मनी का ही मैप है। ये 1871 के जर्मनी का मैप है, जिसमें जर्मनी के जो ये डिफरेंट पार्ट्स डिफरेंट कलर से दिखाए गए हैं। क्यों? क्योंकि ये डिफरेंट डिफरेंट जो है पावर्स के कंट्रोल में हुआ करते थे। यहाँ पे जो आपको डार्क ब्लू कलर से जो ये एरिया दिखाई दे रहा है, जो ये कलर वाला एरिया है, ये है प्रशिया, ठीक है। इसमें जो आपको लाइट येलो कलर से जो एरियाज दिखाई दे रहे हैं ये वो एरियाज हैं जिसे 1866 में ऑस्ट्रिया और प्रशिया के वार के बाद प्रशिया ने ऑस्ट्रिया से लेकर के और अपने एरिया में इसे मिला लिया था। 1867 में ऑस्ट्रिया को फाइनली जो है जर्मनी से अलग कर दिया गया, यानी कि जो जर्मन कॉन्फेडरेशन पहले हुआ करता था उससे उसको बाहर कर दिया गया। अब ऑस्ट्रिया का जर्मनी के ऊपर कोई पावर, कोई कंट्रोल नहीं था। आप लाइट ग्रीन में जो एरियाज दिखाई दे रहे हैं ये वो टेरिटरीज हैं, वो ये, ये वो स्टेट्स हैं जिन्होंने जो है प्रशिया को ज्वाइन कर लिया, यानी कि वो जर्मन कॉन्फेडरेशन के पार्ट बन गए। इसके अलावा जो नीचे आपको ये एरिया दिखाई दे रहा है ये वो एरिया है जिसे प्रशिया ने 1871 में अपने अंदर जो है, यानी कि जर्मन स्टेट्स में जो है उसने मर्ज कर लिया था। और यहाँ पे जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है छोटा सा, इसे 1871 में ही जो है ऑस्ट्रिया और सॉरी प्रशिया और फ्रांस के बीच में जो वॉर हुआ था, उस वॉर के बाद जो है प्रशिया में मर्ज करके और ये जर्मन कॉन्फेडरेशन का इसको पार्ट बना लिया गया था। तो अभी तक शायद आपको बहुत कुछ समझ में नहीं आया होगा, अभी जब मैं आगे स्टोरी फॉर्म में बताऊंगा तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। तो आइए आगे देखते हैं। सबसे पहले हम जर्मन यूनिफिकेशन का टॉपिक शुरू करें उसके पहले हम बैकग्राउंड में देखते हैं कि क्या क्या अभी तक हुआ है जर्मनी से रिलेटेड। मैंने आपको बताया था कि जब नेपोलियन जब रूल करता था जो है, जब उसने यूरोप के बहुत सारे पार्ट्स को जब उसने जीतना शुरू किया, तो जब वो जर्मनी में पहुंचता है तो उसने क्या किया कि उसने देखा कि जर्मनी का जो स्टेट्स हैं वो 300 से अधिक स्टेट्स में जो है जर्मनी उस समय डिवाइडेड था। उसने सबको आपस में मर्ज करना शुरू किया और फाइनली उसने जो है 39 स्टेट्स का जो है एक कॉन्फेडरेशन तैयार किया, ठीक है। बाद में 1815 में जब वाटरलू के वॉर में नेपोलियन की हार हो जाती है तो उसके बाद Treaty of Vienna होता है, जिसमें चार मेजर कंट्रीज़ जो है, चार मेजर नेशंस जो है वो आके मिलते हैं, जिसमें कौन कौन से थे?
ब्रिटेन, ऑस्ट्रिया, प्रशिया और रशिया। तो ये चार देश आकर के बैठते हैं और वहाँ पे उन्होंने क्या किया, वहाँ पे उन्होंने जो जर्मनी का जो पार्ट्स था वो आपस में जो है बहुत सारे पार्ट्स को जो है ऑस्ट्रिया और प्रशिया में जो है उस समय डिवाइड कर दिया गया था, ठीक है। उसके बाद से 1834 में Zollverein का फॉर्मेशन होता है। Zollverein यानी कि कस्टम्स यूनियन, और इसके द्वारा Zollverein के द्वारा जो है इस कस्टम्स यूनियन के द्वारा जो भी जर्मन स्टेट्स थे उसके अंदर ट्रेड करना जो है इजी बना दिया गया। यानी कि अगर आप जर्मन स्टेट्स के अंदर आप ट्रेड करते थे तो आपको जो है किसी भी प्रकार के ट्रेड बैरियर का सामना, यानी कि व्यापार करने में किसी प्रकार के रुकावट का सामना नहीं करना पड़ता था, और यह किया गया था प्रशिया के इनिशिएटिव पे। फाइनली जो है 1848 के बारे में हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था कि Frankfurt Parliament का जो है फॉर्मेशन हुआ था, जो कि सेंट पॉल चर्च में बनाया गया था। और इस Frankfurt Parliament ने जो प्रशिया का जो उस समय किंग था 1848 में, जिसका नाम था फ्रेडरिक विल्हेम फोर्थ, उसको उसने ऑफर दिया कि आप जो है यूनिफाइड जर्मनी के आप किंग बनिए। लेकिन फ्रेडरिक विल्हेम ने ऐसा करने से मना कर दिया और बाद में मोनार्की और मिलिट्री ने जो है मिल करके Frankfurt Parliament को रिप्रेस कर दिया, उसे ख़त्म कर दिया। और ऐसा करने में जो प्रशिया के जो लार्ज लैंड ओनर्स थे, जो बड़े ज़मींदार थे, जिनको हम बोलते थे जुंकर्स, इन्होंने भी जो है मिलिट्री का और मोनार्क का सपोर्ट किया कि Frankfurt Parliament को ख़त्म कर देना चाहिए था। अब शुरू करते हैं आज का दोस्तों लेक्चर। आपके जो बुक में जो पहला इसमें जो शुरुआती जो हेडिंग दिया गया है उसमें लिखा है कि Germany can the army be the architect of a nation. Germany क्या एक जर्मनी को मतलब ऐसा बोला गया है कि जर्मनी जो है वो आर्मी के द्वारा फॉर्म किया गया था, तो यही पूछा गया है कि क्या आर्मी जो है किसी देश का आर्किटेक्ट हो सकता है, यानी कि क्या आर्मी यानी कि सेना किसी देश का निर्माण करता हो सकता है। तो आइए देखते हैं कि हो सकता है या नहीं, इसी को समझने की कोशिश करते हैं। 1861 में दोस्तों विलियम फर्स्ट, नाम याद रखिएगा, विलियम फर्स्ट जो है वो प्रशिया का किंग बनता है। इसके पहले कौन था किंग वहाँ का? इसके पहले किंग था उसी का भाई फ्रेडरिक विलियम फोर्थ। तो फ्रेडरिक विलियम फोर्थ की 1861 में डेथ हो जाती है, उसके बाद उसका छोटा भाई विलियम फर्स्ट जो है वो वहाँ का राजा बनता है। ये पिक्चर जो आप देख रहे हैं ये विलियम फर्स्ट का पिक्चर है। बाद में 1862 में विलियम फर्स्ट ने Otto von Bismarck को वहाँ का चीफ मिनिस्टर यानी कि प्रशिया का चीफ मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर बनाया, ठीक है। अब ये नाम जो मैंने आपको बताया Bismarck, ये पहले इनको देख लीजिए, ये है Bismarck का पिक्चर। तो Bismarck का नाम याद रखिएगा क्योंकि अब जो आगे हम डिस्कस करेंगे अब आगे इसके अलावा इस टॉपिक में वो सभी जो है Bismarck के आसपास ही घूमती हुई रहेंगी, तो Bismarck का नाम आप याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, ठीक है। अब जर्मनी का जो यूनिफिकेशन है वो करने का जो जो जिम्मेदारी था वो उठाया प्रशिया ने, यानी कि जर्मनी का जो यूनिफिकेशन था वो प्रशिया के लीडरशिप में ही होने वाला था। और इसमें प्रशिया की तरफ से कौन लीड कर रहा था, वो था Bismarck. कौन Bismarck? वहाँ का प्रशिया का चीफ मिनिस्टर, ठीक है। और चूंकि Bismarck जो वहाँ का चीफ मिनिस्टर था प्रशिया का, उसके लीडरशिप में ही ये पूरा यूनिफिकेशन हुआ था, इसीलिए हम कई बार बोलते हैं कि Bismarck was the architect of the German unification. तो ये आप याद रखिएगा। यूनिफिकेशन जो प्रोसेस हुआ था जर्मनी का, उसमें प्रशिया ने हेल्प लिया था वहाँ की आर्मी और ब्यूरोक्रेसी का। और जो ओटो वॉन Bismarck जो ये व्यक्ति था, जो वहाँ का चीफ मिनिस्टर था, उसने जो पॉलिसी अपनाई उसको हम बोलते हैं ब्लड एंड आयरन पॉलिसी। यानी कि सिंपल सी बात में कहे तो उसने जो है वॉर की पॉलिसी अपनाई। उसका यही मानना था कि हम वॉर के हेल्प से ही जो है हम जर्मनी का यूनिफिकेशन कर सकते हैं। और इसलिए उसने सात सालों के अंदर, सेवन ईयर्स के अंदर जो है तीन वॉर किए। किससे? डेनमार्क से, ऑस्ट्रिया से और फ्रांस से। और फाइनली इन तीनों वॉर को के कंप्लीट होने के बाद जर्मनी ने इन तीनों वॉर को जीता, यानी कि प्रशिया हम कह सकते हैं अभी अभी क्योंकि यूनिफिकेशन तो नहीं हुआ है तो प्रशिया ही लड़ रहा था, तो प्रशिया ने इन तीनों वॉर को जीता और फाइनली जो है अपने जर्मन स्टेट्स को यूनिफाई करके और यूनिफिकेशन को जो है वो कंप्लीट किया। अब हम देखते हैं कि कौन कौन से प्रॉब्लम आ रहे थे जर्मनी के सामने। पहला जो प्रॉब्लम था वो था डेनमार्क की तरफ से। 1815 में जो Treaty of Vienna हुआ था, उसी Treaty of Vienna में दोस्तों एक चीज़ मैं अभी आपको थोड़ा सा रोक के बताऊंगा कि अभी तक जो मैंने यहाँ तक आपको बताया, यहाँ तक जो मैंने आपको बताया ये आपके एग्जाम पर्पज़ के लिए अभी तक इनफ है। यानी कि अगर आप सिर्फ एग्जाम में पास होना चाहते हैं, नंबर लाना चाहते हैं, तो अभी तक जितना मैंने बताया इसमें से मोस्ट प्रॉब्ली पाँच या तीन नंबर के अगर प्रश्न आएंगे तो वो इसी से जो है आ जाएंगे। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है कि ये चीज़ें आपको लंबे समय तक याद नहीं रह पाएंगी, इसलिए मैं अब जो आपको बताने जा रहा हूँ उसको आप ध्यान से सुनिएगा और इसको बस स्टोरी की तरह सुनते जाइएगा। जैसे आप नानी की कहानी सुनते रहे होंगे कई बचपन में, तो बस वही समझ के इसको सुनते जाइए। उसके अलावा ज़्यादा दिमाग पे जोर नहीं देना है। जितना याद हो जाए उतना ही अच्छा, और न याद हो तो याद करने के लिए बहुत ज़्यादा जोर मत लगाइएगा। इसके पहले जो मैंने आपको बताया जो है इस स्लाइड से पहले, उसको बस याद करने की ज़्यादा कोशिश कीजिएगा। तो मैंने आप मैं अभी आपको यही बता रहा था कि जो जर्मनी का जो यूनिफिकेशन हुआ उसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स थी। तो जो पहली प्रॉब्लम थी वो थी कि डेनमार्क जो है उसने नॉर्दर्न जर्मनी के दो स्टेट्स कौन कौन से, श्लेस्विग और होल्स्टीन, इसके ऊपर कंट्रोल किया हुआ था। और ये कंट्रोल जो है एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल था, यानी कि इसका इसमें जो है सिर्फ जो है एडमिनिस्ट्रेशन किया जा रहा था डेनमार्क के ऊपर। ये डेनमार्क के दोनों स्टेट्स पार्ट नहीं, पार्ट्स नहीं थे, यानी उसके भाग नहीं थे, ठीक है। और ये उसको कहाँ से मिले थे, ये दोनों स्टेट्स उसको मिले थे Treaty of Vienna के द्वारा।
दूसरा प्रॉब्लम था ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रिया जो है उस समय जो है जर्मनी के एक बहुत बड़े पार्ट के ऊपर जो है कंट्रोल करके बैठा हुआ था। तीसरा प्रॉब्लम था फ्रांस। फ्रांस जो है जर्मनी के सदर्न पार्ट्स के ऊपर कंट्रोल करके बैठा हुआ था। अब कैसे कैसे जो है इसको जो है एक तीनों के साथ जो है वॉर करके, जो मैंने अभी आपको तीनों बताएं, डेनमार्क, ऑस्ट्रिया और फ्रांस, इन तीनों के साथ वॉर करके अब यही टास्क था जो है जर्मनी के लिए कि इन तीनों के, सॉरी प्रशिया के लिए कि इन तीनों के साथ वो वॉर करे और इनके पास जो टेरिटरीज हैं जर्मनी के उन इनसे ले करके और जर्मनी का यूनिफिकेशन करे। लेकिन ये काम इतना आसान नहीं था। क्यों? क्योंकि जो है प्रशिया की जो आर्मी थी वो इतनी पावरफुल नहीं थी कि वो इनमें से किसी के साथ लड़ाई कर ले खुद ही जो है और लड़ के जो है जीत भी ले। तो ये उसके लिए बहुत मुश्किल काम था। तो ये काम Bismarck ने किस तरीके से किया यही जानना बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ठीक है। तो अब आइए उसको समझने की कोशिश करते हैं। ये मैप वही है जो मैंने अभी आपको पहले दिखाया था। इसमें जो है ये जो दो ऊपर का स्टेट है, ठीक है, यही श्लेस्विग और होल्स्टीन है जो कि डेनमार्क के पास हुआ करता था। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि डे, डेनमार्क से जो वॉर हुआ था 1864 में वो कैसे हुआ और उसमें क्या उसके कंसिक्वेंसेस थे। तो 1864 का जो वॉर हुआ उसकी शुरुआत तो हम कह सकते हैं कि 1815 में ही पड़ गई जो है। Treaty of Vienna जो हुआ 1815 में, उसी Treaty of Vienna के द्वारा जो है श्लेस्विग और होल्स्टीन के ऊपर जो है डेनमार्क का कंट्रोल दे दिया गया। बाद में जो है देखा गया कि ये जो दोनों स्टेट है उसमें जो है जर्मन पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, यानी कि इन दोनों एरियाज में श्लेस्विग में और होल्स्टीन में जो है जो पॉपुलेशन रह रही है वो जर्मन पॉपुलेशन है, ठीक है। तो अब जो है जर्मनी के यूनिफिकेशन के लिए ज़रूरी था कि इन दोनों को मिला लिया जाए, लेकिन जब ये कोशिश किया जाए प्रशिया के द्वारा कि इन दोनों को मिलाया जाए, उसके पहले ही डेनमार्क ने प्रयास किया कि वो इन दोनों एरियाज़ को श्लेस्विग और होल्स्टीन को जो है अपने में मिला ले, और 1864 में उसने ऐसा, उसने ऐसा करने के लिए प्रयास किया जो है ट्राई किया। तो जब उसने ऐसा करने की का प्रयास किया तो उस समय जो है प्रशिया ने हेल्प लिया ऑस्ट्रिया का और उसने डेनमार्क के अगेंस्ट में लड़ाई किया और डेनमार्क को डिफीट करके और इन दोनों एरियाज़ को श्लेस्विग और होल्स्टीन को जीत लिया। अब जब इसने इन दोनों स्टेट्स को जीत लिया प्रशिया ने with the help of Austria, तो अब क्वेश्चन ये उठा कि ये दोनों स्टेट्स मिलेंगे मिलेंगे किसको? ये दोनों स्टेट्स जो है ऑस्ट्रिया को मिलेंगे या प्रशिया को मिलेंगे, ठीक है। तो इस बात को लेकर के दोनों के बीच में विवाद हो गया ऑस्ट्रिया और प्रशिया में। फाइनली जो है 1865 में एक ट्रीटी हुआ जिसे हम बोलते हैं ट्रीटी ऑफ गैस्टीन। इसके द्वारा डिसाइड किया गया ट्रीटी ऑफ गैस्टीन में कि जो श्लेस्विग है वो प्रशिया को मिलेगा और जो होल्स्टीन है वो ऑस्ट्रिया को मिलेगा, ठीक है। अब ऐसा जब किया गया तो आप मैंने अभी आपको मैंने क्या बताया, मैंने आपको बताया जो है कि श्लेस्विग और होल्स्टीन दोनों जगह पे कौन से लोग रहते थे, वहाँ पे जो है दोनों ही जगहों पे जर्मन लोग रहते थे, यानी कि जर्मन पॉपुलेशन, जर्मन बोलने वाली पॉपुलेशन वहाँ पे रहती थी।
तो ट्रीटी ऑफ गैस्टीन में जब स्लेस्विग प्रशिया को मिला और प्रशिया ने जो है यानी कि Bismarck ने जो होल्स्टीन था वो ऑस्ट्रिया को दे दिया, तो एक तरीके से कहें तो इस बात की नींव उसी समय रख दी गई थी कि अब जो है ऑस्ट्रिया में और प्रशिया में जो है फ्यूचर में लड़ाई होने ही वाला है। ठीक है, तो अब हम देखते हैं कि ऑस्ट्रिया के साथ कैसे लड़ाई होती है, जिसको हम बोलते हैं बैटल ऑफ सेडोवा। ये 1866 में हुआ था। एक चीज़ अब मैं आपको बता दूं जो है कि जो Bismarck था वो हमेशा इस बात का प्रयास करता था कि कभी वो खुद जो है किसी देश के ऊपर अटैक ना करे, बल्कि सामने वाले देश को उतना परेशान कर दे, इतना उसको डिस्टर्ब कर दे कि वो मतलब गुस्से में आकर के जो है प्रशिया के ऊपर अटैक कर दे, ताकि जो है जो दूसरे देश जो विश्व के हैं वो ये ना कहे कि प्रशिया ने वॉर किया, बल्कि ये कहा जाए कि प्रशिया ने सिर्फ डिफेंड किया। तो ये एक Bismarck की पॉलिसी हुआ करती थी। देखिए Bismarck जो था 1864 में मैंने बताया कि जो ट्रीटी हुई थी, ट्रीटी ऑफ गैस्टीन, उसमें जो है जो होल्स्टीन था वो दे दिया गया ऑस्ट्रिया को। लेकिन 1866 आते आते जो है Bismarck ने कहा कि हमको जो है होल्स्टीन वापस चाहिए। किससे कहा? ऑस्ट्रिया से कहा, क्योंकि ऑस्ट्रिया को होल्स्टीन दे दिया गया था। तो Bismarck ने होल्स्टीन जो है वो डिमांड करना शुरू कर दिया कि मुझे होल्स्टीन जो है वापस चाहिए। ऑस्ट्रिया ने कहा क्यों चाहिए, आ, मैं आपको वापस दूंगा ही नहीं। क्यों नहीं दूंगा? क्योंकि जो है हम दोनों ने मिलकर लड़ाई किया था और हमने हमने इसे जीता था और इसलिए जो है ये मेरा पार्ट हो गया था ट्रीटी ऑफ गैस्टीन के बाद। तो इस बात को लेकर के विवाद होने लगा। अब जो है यहाँ से तैयार हो जाती है एक बैकग्राउंड जो है ऑस्ट्रिया और प्रशिया के बीच में लड़ाई का। अब प्रशिया जो है वो क्या करता है, यानी कि Bismarck जो प्रशिया का चीफ मिनिस्टर है वो क्या करता है, वो कुछ डिप्लोमेटिक स्टेप्स लेता है। और किस लिए डिप्लोमेटिक स्टेप लेता है? वो इसलिए लेता है कि हम ऑस्ट्रिया को जो है आइसोलेट कर सकें। आइसोलेट करने का मतलब है कि उसको एकदम बिल्कुल हम अलग थलग कर दें, ताकि जब कभी ऐसा हो कि ऑस्ट्रिया और प्रशिया के बीच में जब लड़ाई हो तो ऑस्ट्रिया का कोई हेल्प करने के लिए ना आए। तो उसने क्या किया, सबसे पहले उसने बात किया रशिया से। देखिए मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था कि रशिया जो है वो पोलैंड के ऊपर रूल कर रहा था। अगर आपको याद हो पिछले लेक्चर्स में तो मैंने आपको इस बात को डिस्कस किया था कि रशिया जो है पोलैंड के ऊपर रूल कर रहा था और उसने जो है जो पोलिश लोग थे उनको जो है वो सप्रेस किया, जो है बहुत ज़्यादा उनके ऊपर दबाव डाला, पोलिश लैंग्वेज जो था उसको ख़त्म कर रहा था, वहाँ पे रशियन लैंग्वेज को फोर्सफुली जो है इम्प्लीमेंट किया जा रहा था। तो ये सब जब रशिया कर रहा था तो हमेशा जो है Bismarck ने जो है यानी कि प्रशिया ने जो है इसमें जो है रशिया को सपोर्ट करना शुरू कर दिया। यानी कि रशिया को जब पोलैंड के अगेंस्ट जब रशिया काम कर रहा है तो जब प्रशिया जो है रशिया को सपोर्ट कर रहा है तो ऑब्वियस सी बात है कि रशिया की एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जा रही थी कि जब भी ज़रूरत पड़े तो रशिया भी जो है प्रशिया का सपोर्ट करे। दूसरा जो है क्या प्रॉब्लम था, दूसरा प्रॉब्लम था फ्रांस। मैंने आपको बताया जो है कि फ्रांस जो है और ऑस्ट्रिया ये दोनों आपस में दोस्त हुआ करते थे। एक बात तो क्लियर थी कि अगर जो है Bismarck जो है अगर ऑस्ट्रिया के ऊपर अटैक करता तो फ्रांस जो है ऑस्ट्रिया की हेल्प करने के लिए जो है प्रशिया के ऊपर अटैक कर देता, या अगर प्रशिया जो है अगर फ्रांस के ऊपर अटैक करता तो फिर जो है ऑस्ट्रिया हेल्प करता फ्रांस की, यानी कि फ्रांस और ऑस्ट्रिया एक दूसरे की हेल्प करने के लिए तैयार थे। तो अब इसको क्या किया जाए, इसका सॉल्यूशन क्या निकले कि जब हम जब Bismarck जो है अपनी सेना लेकर के और ऑस्ट्रिया के ऊपर अटैक करे तो फ्रांस उसका हेल्प करने के लिए ना आए बीच में, तो इसके लिए एक टेक्निक निकाली गई। एक्चुअली क्या हुआ जो है 1862 में जब चीफ मिनिस्टर बनाया गया था ओटो वॉन Bismarck को प्रशा का, उसके पहले जो है Bismarck जो है वो फ्रांस में ही रहता था, वो वहाँ पे जो है प्रशा का एम्बेसडर हुआ करता था। तो उसकी और जो उस समय जो है फ्रांस का जो किंग था नेपोलियन थर्ड, मैंने पिछले लेक्चर्स में आपको बताया था कि जो नेपोलियन बोनापार्ट था उसका ये भतीजा था, तो ये जो किंग था ना उन दोनों के बीच में बड़ी अच्छी दोस्ती थी। तो अब इसने जो है Bismarck ने फ्रांस से कहा, यानी कि नेपोलियन थर्ड से कहा कि तुम जो है जब बेल्जियम के ऊपर तुम चाहो तो अटैक कर लेना, साउथ ईस्ट जो बेल्जियम पार्ट है उसको अपने पास अपने में मिलाने के लिए, और मैं प्रॉमिस करता हूँ कि मैं तुम्हारे उसमें जो है हेल्प करूँगा। इसके अलावा जो है कुछ जो है जर्मन स्टेट्स का कुछ पार्ट जो है मैं तुमको बाद में दे दूंगा लड़ाई के बाद। तो जब भी जो है उसने कहा जो है Bismarck ने कि जब भी मैं ऑस्ट्रिया के ऊपर अटैक करूं तो तुम बीच में जो है मत आना उसका हेल्प करने के लिए, तुम बस जो है न्यूट्रल रहना वहाँ पे। नेपोलियन थर्ड ने कहा ठीक है मैं न्यूट्रल रहूँगा। फिर उसने एक ट्रीटी किया Bismarck ने इटली के साथ। उसने कहा जो है कि जब मेरी लड़ाई होगी ऑस्ट्रिया के साथ तो ऑस्ट्रियन उस समय जो है एक्चुअली इटली और ऑस्ट्रिया के बीच में भी लड़ाई चल रही थी। तो उसने कहा जो है Bismarck ने कि जब मेरी और ऑस्ट्रिया की लड़ाई होगी तो तुम जो है उसी समय जो है दूसरे साइड से तुम भी ऑस्ट्रिया के ऊपर लड़ाई कर देना, और जो वेनेशिया है जो आज के समय का जिसको हम वेनिस कहते हैं उसको तुम अपने में मर्ज कर लेना, क्योंकि उस समय इटली भी अपना यूनिफिकेशन प्रोसेस में लगा हुआ था। तो इस तरीके से जो है उसने क्या किया, उसने अलग थलग कर दिया जो है ऑस्ट्रिया को। अब ऑस्ट्रिया का हेल्प करने के लिए कोई नहीं आने वाला था। अगला काम जो Bismarck ने किया वो था कि जो होल्स्टीन जो स्टेट था जो कि ऑस्ट्रिया कंट्रोल में था, वहाँ के लोगों को इंस्टिगेट करना शुरू किया, वहाँ के लोगों को भड़काना शुरू किया। क्या कि आप जो है जर्मन लोग हैं तो आपको तो जर्मनी का पार्ट बनना चाहिए, आप ऑस्ट्रिया के पार्ट कैसे हैं। तो इस तरीके से उसने भड़काया और फाइनली जो है होल्स्टीन के लोगों ने जो है वो ऑस्ट्रिया के अगेंस्ट में रिबेल कर दिया, विद्रोह कर दिया। अब जो है ऑस्ट्रिया परेशान हो गया। अब ऑस्ट्रिया परेशान होकर के और उसने डिक्लेयर कर दिया प्रशिया के अगेंस्ट में अपना वॉर। यही चाहता था Bismarck. Bismarck चाहता था कि जो है ऑस्ट्रिया परेशान हो और हमारे अगेंस्ट में वॉर डिक्लेयर कर दे। अब वॉर होना शुरू हो गया और किसी भी देश ने जो है, फ्रांस ने, इटली ने या किसी भी देश ने जो है, रशिया ने, किसी ने भी जो है ऑस्ट्रिया का हेल्प नहीं किया और कोई सामने नहीं आया। और फाइनली जो है प्रशिया ने इस वॉर को जीत लिया, ऑस्ट्रिया का ऑस्ट्रिया की जो है हार हो गई। अब ऑस्ट्रिया की हार उस समय जो है बहुत बड़ी हार थी। एक्चुअली नेपोलियन थर्ड ने जब कहा था Bismarck को कि हाँ ठीक है हम बीच में नहीं आएंगे, तो उस समय नेपोलियन थर्ड को ऐसा लग रहा था जो है कि प्रशिया जो है इस वॉर को हार जाएगा, ऑस्ट्रिया जीत जाएगा, और जब ऑस्ट्रिया जीत जाएगा तो हम जो है हम और ऑस्ट्रिया मिल करके और जर्मनी का बहुत सारा एरिया अपने जो है पार्ट्स में मिला लेंगे। लेकिन हुआ उल्टा, हुआ क्या कि प्रशिया जीत गया और ऑस्ट्रिया जो इसमें हार गया। अब जो ऑस्ट्रिया की हार थी और जो प्रशिया की जो जीत थी, इसको कहा गया कि ये Bismarck की बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक मतलब विन है, ये डिप्लोमेटिक मतलब राजनीतिक जो है बहुत बड़ी राजनीतिक जीत है। और इसको इस तरीके से कहा गया कि ये ऑस्ट्रिया की हार नहीं हुई बल्कि ये फ्रांस की डिप्लोमेटिक हार हो गई, यानी कि इसमें ऑस्ट्रिया नहीं हारा बल्कि फ्रांस हार गया, ऐसा इस तरीके से इसको प्रेजेंट किया गया। अब हुआ क्या, जब प्रशिया ने इस वॉर को जीत लिया तो उसने क्या किया, जो पहले जो जर्मन कॉन्फेडरेशन था थर्टी नाइन स्टेट्स का, उसको उसने जो है डिसॉल्व कर दिया, ख़त्म कर दिया। और जो नॉर्दर्न जर्मन कॉन्फेडरेशन एक बनाया उसने जो है, जिसमें ट्वेंटी वन जर्मन स्टेट्स थे, ठीक है, और इसमें वो सभी स्टेट्स थे जो कि राइन रिवर के नॉर्थ में पड़ते थे। आप मैप में देखिएगा राइन रिवर जो है, तो राइन रिवर के जो नॉर्थ में ट्वेंटी वन स्टेट्स हुआ करते थे उनको आपस में डिसॉल्व करके मिला करके उसने जो है एक northern German north German confederation जो है प्रशिया ने बनाया। बाद में जो है इसने ट्रीटी ऑफ प्राग किया, ठीक है ना, प्राग में एक ट्रीटी हुई थी। प्राग अभी जो है चेक रिपब्लिक जो एक कंट्री है वहाँ का कैपिटल है। तो प्राग में एक ट्रीटी हुई, एक समझौता हुआ ऑस्ट्रिया और प्रशिया के बीच में। अब देखिए ऑस्ट्रिया तो हार चुका था, अब यहाँ पे जो है प्रशिया जो भी कहता वो ऑस्ट्रिया को मानना पड़ता, क्योंकि वो एक डिफीटेड कंट्री था, हारा हुआ देश था। तो अब प्रशिया ने जो है इस बात का ध्यान रखा कि वो ऑस्ट्रिया को किसी भी तरीके से ह्यूमिलिएट ना करे, उसको जो है शर्मिंदगी ना महसूस कराए। क्यों? क्योंकि अगर वो ऑस्ट्रिया को अगर बहुत ज़्यादा परेशान करता तो उसके दो प्रॉब्लम हो सकते थे। एक तो ये हो सकता था कि जो दूसरे जो बड़े देश थे वो प्रशिया से नाराज़ हो जाते और प्रशिया के ऊपर हो सकता था कि अटैक भी कर देते। दूसरा प्रॉब्लम क्या था कि अभी जो है फ्रांस से बहुत सारे एरियाज़ को लेना जो है अभी बाकी था, ये जो है यानी कि Bismarck को अभी ये पता था बाद में कि हम अभी जो है फ्यूचर में फ्रांस से एक लड़ाई होने वाली है, तो उसमें जो है फ्रांस से जब लड़ाई हो तो वो एश्योर करना चाहता था कि ऑस्ट्रिया जो है उसमें बीच में ना आए, तो इसीलिए उसने ऑस्ट्रिया के साथ समझौता किया और सिर्फ इतने पे मान गया कि आप बस जो है इतना काम कर दो कि जो जर्मन कॉन्फेडरेशन में जो आपका पार्ट्स है उसे आप छोड़िए और अपना वापस जाइए और अपनी बाउंड्री में रहिए, ठीक है, बस इतना ही जो है ऑस्ट्रिया के साथ जो है समझौता किया गया। दूसरी जो बात कही गई ऑस्ट्रिया से कि आप जो है जब भी फ्रांस और प्रशिया के बीच में जब वॉर हो तो ऑस्ट्रिया उसमें न्यूट्रल रहे। तो ऑस्ट्रिया न्यूट्रल रहता भी वैसे भी, क्योंकि ऑस्ट्रिया जो है अब फ्रांस से दोस्त हुआ करता था, लेकिन अब तो नहीं था क्योंकि फ्रांस ने तो खुद ही हेल्प नहीं किया था ऑस्ट्रिया का। तो ये चीज़ जो है वो हो गई थी, मतलब एक तरीके से Bismarck जो है ये टेक्निक लगाने में जो है वो जीत गया था। अब आगे होता है फ्रांस से वॉर प्रशिया का, जिसको हम बोलते हैं बैटल ऑफ सिडान।
इसमें क्या हुआ कि ऑस्ट्रिया ने प्रॉमिस किया था कि हम जो है इंटरफेयर नहीं करेंगे, कब, किसमें, फ्रांस और प्रशिया के वॉर में, ठीक है। अब जो है एक दूसरी कंट्री थी रशिया। रशिया को आ, मतलब ये था दिमाग में कि रशिया भी हो सकता था कि जब फ्रांस की फ्रांस से और प्रशिया में जब लड़ाई हो तो हो सकता था कि रशिया जो है सामने आता हेल्प करने के लिए, लेकिन जो है वॉर ऑफ क्रीमिया एक हुआ था 1853 से 1856 के बीच, उसके वजह से जो है रशिया और फ्रांस के बीच में टेंशन था। तो अब ये भी क्लियर हो गया था कि रशिया भी जो है फ्रांस का हेल्प करने नहीं आएगा। तो ऑस्ट्रिया ने प्रॉमिस किया था कि वो हेल्प करने नहीं आएगा, और रशिया जो है क्रीमिया वॉर के कारण जो है उसने ये भी क्लियर था कि रशिया भी जो है फ्रांस का हेल्प करने नहीं आएगा। अगला एक देश था इटली। इटली को भी जो है उसने जो है फिर से कन्विंस किया, कहा कि तुम जो है मत आना हेल्प करने के लिए। क्यों? उसने कहा कि एक काम करना कि जब जो है ऑस्ट्रिया में और सॉरी प्रशिया में और फ्रांस में जब लड़ाई हो तो उस समय जो है एक्चुअली हो क्या क्या हो क्या रहा था कि फ्रांस की एक बहुत बड़ी सेना की टुकड़ी जो है रोम में रहा करती थी, और रोम जो है उसको इटली के यूनिफिकेशन के लिए ज़रूरी था कि रोम भी जो है वो इटली का पार्ट बन जाए, ठीक है। तो रोम में एक्चुअली जो है पोप का रोल चलता था, आपने वेटिकन सिटी का नाम सुना होगा, तो उसके प्रोटेक्शन के लिए फ्रांस की आर्मी वहाँ रहती थी। तो ये पता था Bismarck को कि जब भी जो है फ्रांस और प्रशिया के बीच में जब लड़ाई होगी तो ये क्या करेगा जो है फ्रांस क्या करेगा कि अपनी सेना जो उसने रोम में रखी हुई है वो उसको वापस बुला लेगा लड़ाई में पार्टिसिपेट करने के लिए। और उसी समय उसने बोल दिया कि जैसे ही वो अपनी सेना वापस बुलाए फ्रांस जो है तो वैसे ही क्या करेगा इटली रोम को अपने में मर्ज कर लेगा और रोम का यूनिफिकेशन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से Bismarck ने इटली को भी कन्विंस कर लिया कि वो भी जो है जब फ्रांस से लड़ाई हो तो उसमें बीच में इंटरफेयर ना करे। अब ये तो इतनी चीज़ें कर दी गई, लग, इसने जो है Bismarck ने ये जो है डिसाइड कर लिया, मतलब इस तरीके की रणनीति बना ली कि जब भी फ्रांस से लड़ाई हो तो वो जो है फ्रांस भी उस समय अलग थलग रहे और कोई उसका हेल्प ना करे। लेकिन अब जो है Bismarck एक बहाना ढूंढ रहा था कि कुछ ऐसा हो कि फ्रांस जो है वो प्रशिया के ऊपर अटैक करे। मैंने आपको बताया कि जो है प्रशिया चाहता था हमेशा जो है Bismarck हमेशा चाहता था कि वो खुद अटैक ना करे बल्कि सामने वाला उसके ऊपर अटैक करे, ठीक है। तो अब कैसे वो हो, अब इसके लिए जो है बहुत सारी चीज़ें हो रही थी, समय के साथ घटित हो रही थी। एक चीज़ जो हुआ कि फ्रांस जो है एक विचार कर रहा था, एक्चुअली फ्रांस की मैंने बताया ना नेपोलियन थर्ड जो था उसको बहुत ह्यूमिलिएट किया गया था, उसकी बहुत बेइज्जती हुई थी ऑस्ट्रिया की हार के बाद। कहा गया कि ये नेपोलियन थर्ड की हार है ना कि ऑस्ट्रिया की हार है। तो अब नेपोलियन थर्ड सोच रहा था कि कुछ ऐसा कर दूं जो है कि मेरी जो मेरा जो रिस्पेक्ट जो चला गया है वो वापस मुझे मिल जाए। तो उसने एक टेक्निक लगाई, उसने सोचा जो है कि मैं लग्जमबर्ग खरीद लेता हूँ हॉलैंड से, क्योंकि लग्जमबर्ग जो है हॉलैंड का पार्ट हुआ करता था। तो उसने जो है लग्जमबर्ग खरीदने के लिए हॉलैंड से बात किया, हॉलैंड मान भी गया कि ठीक है हम बेच देंगे। लेकिन ये बात जो है जर्मनी में पहुंच गई, जर्मनी वालों को पता चल गया कि जो है लग्जमबर्ग जो है वो बिकने वाला है और फ्रांस उसको खरीदने की तैयारी कर रहा है। तो जर्मनी ने इसका अपोज किया। जर्मनी ने कहा कि नहीं, लग्जमबर्ग जो है वो हॉलैंड का पार्ट नहीं, जर्मनी हमारा पार्ट है। अब ऐसा जब जर्मनी कहने लगा तो हॉलैंड ने कहा कि अब हो गया बहुत, अब हम जो है इसको बेचेंगे ही नहीं। तो फ्रांस को जो है फिर इसको नहीं मिला। अब फ्रांस को जो है गुस्सा आया। नेपोलियन थर्ड ने सोचा कि अब तो जो है लड़ाई होगी ही होगी, फिर भी उसने थोड़ा सा कंट्रोल किया। उसी समय 1868 में जो स्पेन की जो महारानी थी जिसका नाम था क्वीन इजाबेला, ठीक है, इसके अगेंस्ट में वहाँ की पब्लिक ने जो है कू कर दिया, यानी कि एक विद्रोह कर दिया। और फाइनली जो है इजाबेल जो क्वीन थी वहाँ की महारानी जो थी, उसको जो है पद छोड़ना पड़ गया। अब वहाँ पे जो रानी राजा जो भी कहिए, वहाँ पे रानी का शासन चलता था, तो वो पद जो था वो खाली हो गया। अब वहाँ पे जो है एक तरीके से सीट खाली है और वहाँ पे अब किसी को राजा बनाना है। तो अब राजा कौन बनेगा, ये प्रश्न था। तो मैंने आपको पिछले लेक्चर्स में बताया था कि स्पेन में कौन सी डायनेस्टी काम कर रही थी। स्पेन में, फ्रांस में और सिसिलीज में, तीनों जगह पे बर्बन डायनेस्टी, यानी कि एक ही फैमिली थी जो स्पेन में काम रूल कर रही थी, वही फैमिली फ्रांस में और वही फैमिली जो है जो इटली का एक पार्ट हुआ करता था सिसलीज टू सिसलीज, वहाँ पे रूल करती थी। तो जब इजाबेल वहाँ से ख़त्म, मतलब उसका वहाँ से जब उसको पद से हटा दिया गया, उसने जब पद छोड़ दिया, तो वहाँ पे जब सीट खाली थी तो वहाँ पे कौन राजा बनेगा? तो उस समय प्रशिया का एक, प्रशिया में रहने वाला एक प्रिंस था जिसका नाम था प्रिंस लियोपोल्ड, ठीक है। प्रिंस लियोपोल्ड जो था उसको ऑफर किया गया कि तुम जो है आ जाओ और तुम स्पेन के जो है राजा बन जाओ। अब ध्यान दीजिए, जब आप मैप देखेंगे ना तो आपको समझ में आएगा कि फ्रांस जो है वो स्पेन और जर्मनी दोनों के बीच में है। अब ये बात जब जो फ्रांस को पता चली, नेपोलियन थर्ड को पता चली, तो वो परेशान हो गया कि कहीं ऐसा ना हो जो है कि मैं बीच में हो जाऊं और मेरे दोनों साइड जो है मेरे दुश्मन हो जाए, एक साइड स्पेन क्योंकि वहाँ पे जो है प्रशिया वाला ही आके राजा बनने जा रहा है और दूसरे साइड जो है प्रशिया तो है ही। तो अब जो है फ्रांस ने इसको अपोज किया और बहुत ही स्ट्रिक्ट तरीके से इसको अपोज किया कि नहीं, ये जो है यहाँ पे बर्बन डायनेस्टी रूल करती थी जो हमारी फैमिली है, और यहाँ पे जो है प्रशिया का कोई राजकुमार यहाँ का राजा नहीं बनेगा। जब फ्रांस ने इसको अपोज किया तो लियोपोल्ड ने भी कह दिया कि ठीक है, हम मना कर दे रहे हैं और हम यह पोस्ट एक्सेप्ट नहीं करेंगे, ठीक है। जब उसने मना कर दिया तो जो नेपोलियन थर्ड था उसको लगा कि नहीं, मना तो कर दिया है लेकिन ये पता नहीं मानेंगे कि नहीं सब, ये हो सकता है कि प्रशिया वाले फिर आएँ और फिर जो है कहें कि नहीं नहीं हम स्पेन के राजा बनेंगे ही बनेंगे। तो जो फ्रांस का जो राजा था नेपोलियन थर्ड, उसने उसने उसका एक राजदूत था जो प्रशिया में जो राजदूत था फ्रांस का, उसका नाम था बेनेडिटी, ठीक है। बेनेडिटी जो था उसको उसने बोला जो है नेपोलियन थर्ड ने कि तुम जाओ और विलियम फर्स्ट से मिलो और उससे कहो, दे, लिख करके दे क्या कि फ्यूचर में कभी भी नहीं रहेगा कि उसका कोई व्यक्ति जो है, उसके साम्राज्य या कोई व्यक्ति जो है वो स्पेन का राजा बने। बहुत मुश्किल था। विलियम फर्स्ट जो प्रशिया का किंग था उसने कहा कि मैं तुमको कह दे रहा हूँ कि नहीं बनेगा, लेकिन ये जो है जो एम्बेसडर था वो नहीं माना, उसने कहा कि नहीं हमको लिखित में चाहिए। तो फिर जो है इसने लिखित में दिया, लिख करके जो है और दिया बेनेडिटी को, इसने विलियम फर्स्ट ने जो प्रशिया का राजा था उसने लिख करके दिया कि ठीक है फ्यूचर में कभी कोई ऐसा राजा नहीं बनेगा। और जब उसने लिख करके एम्बेसडर को दे दिया तो बाद में ये उसने ये न्यूज़ कि हमने इसको लिखित में दिया हुआ है, उसने एक टेलीग्राम के थ्रू जो है भेजा जो है Bismarck को ये न्यूज़। विलियम फर्स्ट ने ये न्यूज़ जो है कि हमने लिखित में दिया है फ्रांस को कि हम अपना अपने व्यक्ति को कभी जो है स्पेन का राजा नहीं बनाएंगे, इस बात को उसने जो है टेलीग्राम के थ्रू पहुंचा दिया Bismarck के पास, क्योंकि उस समय विलियम और Bismarck Bismarck जो है वो दोनों एक साथ नहीं रह रहे थे। विलियम जो है उस समय एम्स में था, एम्स एक जगह का नाम है ई एम एस, तो वहाँ पे विलियम फर्स्ट छुट्टी बिताने गया था, तो वहीं पे बेनेडिटी उसे मिलने आया था। तो एम्स से उसने एक टेलीग्राम के थ्रू जो है ये बात पहुँचाई Bismarck के पास, और इस टेलीग्राम को ही बोलते हैं एम्स डिस्पैच या एम्स टेलीग्राम। ये उसका लेटर है जो कि इसने विलियम फर्स्ट ने Bismarck को टेलीग्राम के थ्रू भेजा था। जब ये लेटर जब ये लेटर जो है टेलीग्राम पहुंचता है Bismarck के पास, तो Bismarck के दिमाग में एक चीज़ आती है। Bismarck ने देखा, इसको पढ़ा, तो फिर Bismarck ने क्या किया कि इस टेलीग्राम को, ये जो लेटर भेजा गया था उसको मैनिपुलेट किया, और ख़ुद जो है उसने मैनिपुलेट करके उसको इस तरीके से मैनिपुलेट किया कि प्रशिया के लोग जब इसको पढ़ें इस इस टेलीग्राम को, इसके में कि विलियम फर्स्ट ने क्या लिखा है, तो जब प्रशिया के लोग पढ़ें तो उनको लगे जो है ऐसा कि जो बेनेडिटी जो था, जो वहाँ का एम्बेसडर था फ्रांस का, उसने हमारे राजा को बहुत ह्यूमिलिएट किया है, बहुत अपमानित किया है। और ऐसा पढ़ के जो है वो लोग गुस्सा गुस्से में आ जाए, प्रशिया के लोग जो है गुस्सा हो जाए। और साथ ही साथ उसमें कुछ ऐसी भी चीज़ें जोड़ी गई कि फ्रांस के लोगों को लगे जो है कि विलियम फर्स्ट जो प्रशिया का किंग है उसने फ्रांस की बेइज्जती कर दी है। यानी कि इस तरीके से Bismarck ने उसको मैनिपुलेट किया कि फ्रांस वालों को और प्रशिया वालों को दोनों को लगने लगा जो है कि एक दूसरे देशों ने हमारे देश का अपमान किया है, और इस तरीके से उसने उसको मैनिपुलेट करके और न्यूज़पेपर में उसको पब्लिश करवा दिया। अब जब दोनों देशों के लोगों ने पढ़ा तो दोनों देश के लोग जो है इस बात के लिए गुस्सा हो गए, दोनों के अंदर जो है वो नेशनलिज्म वाली फीलिंग जगने लगी कि ऐसा कैसे हमारे देश का कोई अपमान कर सकता है, ठीक है। तो दोनों जो है अब लड़ाई के लिए उत्सुक होने लगे, ऐसी कंडीशन बन गई, ठीक है। तो अब फ्रेंच पीपल जो है फ्रेंच पीपल जो है उन, उन्होंने सोचा जो है कि बेनेडिटी ने जो है उसने इंसल्ट किया, और प्रशियन सोच रहे थे कि बेनेडिटी ने हमारे किंग का जो है इंसल्ट किया, तो दोनों यही सोच रहे थे। फाइनली जो है अब फ्रांस से रहा नहीं गया और उसने जो है वॉर डिक्लेयर कर दिया प्रशिया के अगेंस्ट में। अब प्रशिया के अगेंस्ट में जब फ्रांस ने वॉर डिक्लेयर कर दिया तो फ्रांस का हेल्प करने के लिए मैंने आपको बताया कोई नहीं आया, क्योंकि उसने उसको आइसोलेट कर दिया था और फ्रांस जो है फाइनली ये वॉर लॉस्ट कर दिया, हार गया, ठीक है। और Bismarck की जो आर्मी थी वो जीत गई। जब वहाँ की आर्मी जीत गई, Bismarck की आर्मी जीत गई, तो जो नेपोलियन थर्ड था उसने जो है प्रशियन आर्मी के सामने जो है सरेंडर कर दिया। उसके बाद जो है ट्रीटी ऑफ फ्रैंकफर्ट हुआ 1871 में फ्रांस और प्रशिया के बीच में, और फ्रांस ने इसके जो वॉर हुआ था उसमें जो नुकसान पहुंचा था उसके बदले में उसने कंपेंसेशन दिया प्रशिया को, और दो पार्ट्स कौन कौन सा, एल्सास और लोरेन, ये दोनों एरिया जो है जो कि फ्रांस के उस समय सदर्न पार्ट में पड़ते थे, उसको जो है उसने जर्मनी को दे दिया और फाइनली जो है जर्मनी को उसका पूरा स्टेट्स मिल गया और उसने यूनिफिकेशन अपना कंप्लीट कर दिया। तो इस तरीके से जर्मनी का यूनिफिकेशन कंप्लीट हुआ। जर्मनी का यूनिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद जो William 1 उस समय जो है जो प्रशा का राजा हुआ करता था उसको डिक्लेयर किया गया पूरे जर्मन का, पूरे जर्मनी का जो है एम्परर। और जब उसको राजा डिक्लेयर किया गया तो आपने देखा होगा मूवीज़ वगैरह में या सीरियल में कि जब कोई राजा बनता है तो उसका राजाभिषेक होता है, ठीक है ना। तो जो उसका जो ये सेरेमनी था उसको राजा बनाने का, ये सेरेमनी जो है चूंकि तो बना जर्मनी का राजा, लेकिन उसकी जो सेरेमनी थी वो कहाँ की गई, वो की गई Hall of mirror जो कि palace of Versailles में है। और palace of Versailles कहाँ है, ये है पेरिस में। अब सोचिए जो है ये कि फ्रांस के लिए कितना ह्यूमिलिएटिंग रहा होगा, कितना अपमानजनक रहा होगा कि जर्मनी का राजा है उसको अपना अपने जर्मनी का राजा डिक्लेयर करना है, वो उसकी सेरेमनी करनी है, और वो सेरेमनी कर कहाँ रहे हैं, वो आ करके उस देश में कर रहे हैं जिसको उन्होंने अभी अभी हराया है। तो एक बहुत ही बुरी तरीके से जो है ह्यूमिलिएट किया गया। और इस सेरेमनी में जो है पूरे जर्मनी के जितने पावरफुल लोग थे, जिसमें आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये Bismarck है, ठीक है, तो Bismarck, और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये जो व्यक्ति है यही है विलियम फर्स्ट, जिसको जो है जर्मनी का किंग डिक्लेयर किया गया। तो इसमें सभी जर्मनी के पावरफुल लोग जो है palace of Versailles, ये Hall of mirror है palace of Versailles का, तो यहाँ पे इकट्ठा हुए और इन्होंने इसको सेरेमनी किया। और इस तरीके से करके इन्होंने फ्रांस का बहुत बुरी तरीके से अपमान किया, और इतना अपमान किया कि एक तरीके से जो है फ्रांस इसको कभी भूल नहीं पाया। और यही रीज़न है कि बाद में जब जो है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जब जर्मनी की हार हुई थी, तो आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा कि जर्मनी की जब हार हुई तो उसके बाद से जो ट्रीटी हुई थी, ठीक है, उस ट्रीटी में जर्मनी के ऊपर इतने ज़्यादा ह्यूमिलिएटिंग चीज़ें इम्पोज कर दी गई थी कि जर्मनी फिर जो है वो अपमान, उसका मतलब बहुत ज़्यादा अपमान किया गया जो है। तो ये अपमान कर होने का जो है जर्मनी का अपमान उस समय होने का कारण कहीं ना कहीं जो है ये यही रीज़न था, यही इंसिडेंट था जिसमें जो है जर्मनी ने palace of Versailles में जा कर के जो है जर्मनी के यूनिफिकेशन होने के बाद ये प्रोक्लेम किया था कि now the William first will be the king of unified Germany.
तो दोस्तों यही था इस चैप्टर में, उम्मीद है कि आपको ये कहानी समझ में आई होगी। तो आइए इस आज के लेक्चर पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। पहला क्वेश्चन है एक नंबर का, Why was Otto von Bismarck considered as the architect of the unified Germany. तो आपने Bismarck के बारे में इतना पढ़ लिया, कुछ भी लिख सकते हैं, कोई भी पॉइंट लिखिए वो आंसर सही होगा। Which power dominated the nation building process in Germany, किसने किया? तो आंसर है प्रशिया ने किया। Who was proclaimed German emperor in a ceremony held at Versailles in Germany January 1871। अभी मैंने आपको बताया कौन जर्मन एम्परर बना यूनिफिकेशन के बाद। थ्री और फाइव मार्क्स के क्वेश्चन है, Describe the role of Otto von Bismarck in the making of Germany. पूरा स्टोरी आपने सुन लिया, इसको आप जरूर लिख सकते हैं तीन या पाँच पॉइंट्स में। Explain the nation building process of Germany, वही ये पूरा यूनिफिकेशन किस तरीके से हुआ आप उसको पाँच पॉइंट में लिखिए जो है, अगर फाइव मार्क्स का है तो। Examine the role of Prussia in the unification of Germany, Prussia का रोल क्या था इसको भी आप लिख सकते हैं। फिर है Otto von Bismarck was the architect of German unification, Otto von Bismarck जो है वो जर्मन यूनिफिकेशन का आर्किटेक्ट था, क्यों, इसको आपको एक्सप्लेन करना है। तो उम्मीद है कि दोस्तों कि आपको ये पूरा चैप्टर समझ में आया होगा और आप जो अभी मैंने अभी क्वेश्चन बताया आप इसका आंसर लिख सकते हैं। तो दोस्तों आज के लेक्चर में इतना ही, थैंक यू।